नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों, अमेरिकन कंपनी GE ने भारत के तेजस एम के टू टेड वी एफ और साथ में एमका के लिए काफ़ी ज़्यादा बड़ा ऑफर दिया है। और अगर आप इस ऑफर की बात करते हैं तो ये इंजन्स को लेकर के हैं। इससे पहले हम पास्ट में जाते हैं तो सबसे पहले भारत की जी टी आर ई और साथ में फ्रांस की जो साफरान कंपनी है, तो इन दोनों के बीच में I P rights को लेकर के काफ़ी ज़्यादा लंबा विवाद चला था। लेकिन हाल ही में फ्रांस की साफरान कंपनी अपने I P rights को देने के लिए मान चुकी है और अब इनको लास्ट में आकर के भारत के सामने झुकना पड़ा था। लेकिन अब सेम कुछ ऐसा ही हुआ है अमेरिकन कंपनी GE के साथ में, क्योंकि ये कंपनी पहले भारत को ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी और साथ में एक इंजन के जो आईपी राइट्स होते हैं उनको देने के लिए तैयार नहीं थी। और इसी सब के कारण 2019 में भारत और साथ में अमेरिका के बीच में जो इंजन डील हो सकती थी वो यहाँ पर कैंसिल हो गई। तो अगर आप GE की बात करते हैं तो भारत इनके इंजन्स का इस्तेमाल अपने तेजस एम के टू, एम का और साथ में जो टेड वी एफ जैसे फाइटर जेट होंगे इनके अंदर करेगा। और साथ ही साथ अब लास्ट में आकर के GE ने सबसे पहले तो भारत को ऑफर दिया कि हम आपको G E F four one four जो इंजन्स है उनको देंगे, जो कि लगभग 98 किलोन्यूटन थ्रस्ट को जनरेट करते हैं। लेकिन बाद में इन्होंने अपने इस ऑफर को और ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाने के लिए अपने G E F four one four G E four hundred engine offer किए, जो कि G E F four one four के अपग्रेडेड वेरिएंट है। और ये जो इंजन है ये लगभग 116 किलोन्यूटन थ्रस्ट को जनरेट करते हैं। तो अब इन्हीं इंजन्स के साथ में GE ने भारत को ऑफर दिया है कि अब हम ये जो इंजन है ये आपके साथ में को डेवलप करने के लिए तैयार है। और इससे रिलेटेड आप अपनी स्क्रीन के ऊपर आर्टिकल को भी देख सकते हैं। और इसी के साथ में GE ने जो American weapons export control regime है तो इनसे परमिशन भी मांगी है ताकि ये भारत की जो डिमांड्स है उनको पूरा कर सके। तो ये देखने वाली बात होगी कि अगर जो GE है वो भारत के साथ में 116 किलोन्यूटन के G E F four one four, G E four hundred engine को बनाना चाहती है, तो ऐसे में ये इस इंजन की जो टेक्नोलॉजी है और साथ में आईपी राइट्स है क्या इनको देने के लिए मानेंगे? क्योंकि अगर आप इस इंजन की बात करते हैं तो ये इंजन ऑलमोस्ट बन करके तैयार है। 2024 तक यूएस की जो नेवी है उनको लगभग 48 यानी कि 48 इंजन की डिलीवरी भी कर दी जाएगी, जो कि सेम 116 किलोन्यूटन थ्रस्ट को जनरेट करते होंगे। और अगर आप भारत की बात करते हैं तो भारत पहले से ही GE कंपनी से अपने तेजस एम के टू और साथ में जो हमारे AMCA fighter jet के प्रोटोटाइप होंगे तो इनके लिए 12 से ज़्यादा G E F four one four engine की डिलीवरी ले चुका है। तो ये सब ऑफर को देख करके लगता है कि भारत को ये जो इंजन दिए गए हैं तो इनकी जो थ्रस्ट है वो आप सबको 98 किलोन्यूटन के आसपास देखने को मिलेगी। साथ में भारत ने लगभग अपने 83 Tejas M K one A fighter jet के लिए GE को 700 मिलियन यूएस डॉलर की डील भी पकड़ाई थी, जिसके अंतर्गत ये जो कंपनी है ये भारत को तेजस के लिए लगभग निन्यानवे यानी कि 99 इंजन की डिलीवरी भी करेगी। साथ ही साथ भविष्य में भी इनका भारत में काफ़ी ज़्यादा स्कोप है, क्योंकि भविष्य में भारत अपने एमका, टेड और साथ में Tejas M K two fighter jet को बनाएगा, जिनके अंदर GE के इंजन्स का इस्तेमाल किया जाएगा। अगर आप अमेरिका के एटीट्यूड को देखते हैं तो उनको लगता था कि ये भारत को टेक्नोलॉजी भी नहीं देंगे और साथ ही साथ जो आईपी राइट्स हैं वे भी नहीं देंगे। तो ऐसे में भारत फिर भी इन्हीं के पास आएगा एक इंजन की डिमांड को लेकर के, जिसके अंतर्गत हम जो इंजन का डेवलपमेंट है वो इन्हीं के साथ में करेंगे। लेकिन भारत ने भारत ने ऐसा कुछ भी नहीं किया, बल्कि अगर आप इस डील में अब साफरान कंपनी को देखते हैं तो वो ऑलमोस्ट सिलेक्ट हो चुकी है, क्योंकि भारत ने उनके साथ मिलकर के प्लान किया है कि उनके जो एम एटी एट इंजन है तो उनके ऊपर बेस्ड हम एक नए इंजन को बनाएंगे, जहां पर भारत को काफ़ी कुछ हासिल होगा। एक इंजन को कैसे डेवलप किया जाता है वो भी एक्सपीरियंस मिलेगा, पूरी टेक्नोलॉजी मिलेगी, सारे आईपी राइट्स भी मिलेंगे। और इसके बियॉन्ड भी अगर आप बात करें तो फ्रांस के साथ में हमारे एस एस एन क्लास के सबमरीन, एयरक्राफ्ट कैरियर और M M R C deal जैसे जो महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट हैं वे भी जुड़े हैं। तो इस सबको देखते हुए नहीं लगता है कि अब भारत किसी और पार्टनर को अपने इंजन डेवलपमेंट के लिए सिलेक्ट करेगा। तो दोस्तों इस सब के ऊपर आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा और साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।
हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना।